Hello students, in today's class we are going to learn 6th standard geography lesson number 1, that is the earth and the graticule. Earth क्या है, उसका graticule क्या है, ये graticule होता क्या है, ये सब हम इस लेसन में बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं, बहुत ईजी वे में पढ़ने वाले हैं। ओके, सो बस आपको फोकस्ड होके एकदम इस पर ध्यान देना है। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। बेल आइकन प्रेस करेंगे तो जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप इजीली वीडियो देख सकोगे। ओके, तो चलो यहाँ पे देखिए कुछ हमें वर्ल्ड मैप दिया गया है, तो वो हम देखेंगे कि ये क्या है, क्यों दिया गया है, सारी चीज़ें हम देखेंगे। Observe figure 1.1 and answer the following questions. तो ये जो फिगर दिया गया, जो भी हमने देखा, जो वर्ल्ड मैप है, तो वो क्यों दिया गया है, तो वो भी एक एक क्वेश्चन पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। Which place are shown on the map, तो कौन कौन से प्लेसेस यहाँ पे दिखाए गए हैं, यहाँ पे कौन कौन से प्लेसेस आपको दिखाई दे रहा है। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे प्लेसेस है। तो यहाँ पे साउथ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है, तो यहाँ पे लीमा है, और यहाँ पे देखिए अफ्रीका में, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे रोम है, और यहाँ पे सेंट पीटर्सबर्ग है, आगरा है, पोर्ट ब्लेयर है। तो यहाँ पे अलग अलग आप अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सेवन कॉन्टिनेंट्स दिखाए गए हैं, तो आपको पता होना चाहिए कितने कॉन्टिनेंट्स हैं। तो यहाँ पे आपको यह पता होना चाहिए कितना है कॉन्टिनेंट, सात। North America, South America, Antarctica, Australia, Africa, Europe, Asia. Okay, तो ये कितने हुए यहाँ पे, one two three four five six and seven हुआ। तो ये सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। और प्लेसेस जो हमने देखे एक एक, यहाँ पे पोर्ट ब्लेयर है, यहाँ पे टोक्यो है, ओके, यहाँ पे सेंट पीटर्सबर्ग है। तो यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे प्लेसेस हैं और यहाँ पे आपको कॉन्टिनेंट्स भी दिए गए हैं साथ। और ओशंस भी आप देख सकते हो यहाँ पे कितने ओशंस हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए पैसिफिक ओशन है, सदर्न ओशन, यहाँ पे Arctic Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean and Pacific Ocean यहाँ पे जो है वो यहीं पे इस साइड भी वही है। और यहाँ पे देखिए आर्कटिक ओशन, ठीक है। तो ये भी कितने हुए, one and two three four and five and six. Okay, तो यहाँ पे कितने हुए, और यहाँ पे भी जो एक है वो भी, उसको भी लेके सेवन, ठीक है, यहाँ पे जो है। ओके, तो अब आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। In which city is the Taj Mahal located. तो ये तो बहुत सिंपल है, ताजमहल किस सिटी में है, तो ये तो आगरा में है, तो आप वैसे ही बता सकते हो। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो रेड डॉट दिया गया है ये प्लेस है आगरा का, और आगरा पे ये, आगरा में ही ये ताजमहल लोकेटेड है। ओके, In which continent the Taj Mahal located for, sorry, in which continent is the Taj Mahal located. यहाँ पे हमने देखा किस सिटी में है लोकेटेड, किस शहर में है ताजमहल लोकेटेड, कहाँ पे है। अब मैं यहाँ पे बताना है किस कॉन्टिनेंट में, तो हमें पता है हमारा इंडिया किस कॉन्टिनेंट में है, तो हमारा इंडिया है एशिया कॉन्टिनेंट में, तो ये एशिया कॉन्टिनेंट में है आगरा, ठीक है। तो ताजमहल किस कॉन्टिनेंट में है? एशिया कॉन्टिनेंट में। Now in which directions, in which direction is the Taj Mahal located for Graham in Saint Petersburg. तो ताजमहल अगर बात करें, ग्राहम जो है, ग्राहम एक लड़का है, तो सेंट पीटर्सबर्ग में वो है, तो सेंट पीटर्सबर्ग से उसे किस लोकेशन में ताजमहल पड़ेगा? नॉर्थ, ईस्ट, साउथ, वेस्ट, उसे कहाँ जाना पड़ेगा? नॉर्थ में जाना पड़ेगा या साउथ या ईस्ट या वेस्ट में ताजमहल जाने के लिए, अगर वो जाना चाहता है तो। और फॉर कात्या इन किम्बरली, और किम्बरली जो प्लेस है तो वहाँ पे कात्या रहती है। और मिशिको जो कि टोक्यो में रहता है, मीनाक्षी जो कि पोर्ट ब्लेयर में रहती है, तो इन सब के लिए कौन सा लोकेशन है, कौन सा कहाँ पे लोकेटेड है? तो आपने फोर्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा, फिफ्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा मैप के बारे में, तो आपको अच्छे से पता चल गया होगा कि मैप किस तरीके से देखा जाता है। तो यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी दिखाया गया है, इस साइड नॉर्थ है ऊपर के साइड में, और यहाँ पे रहेगा साउथ, यहाँ पे रहेगा ईस्ट, यहाँ पे रहेगा वेस्ट। इस तरीके से आपने पढ़ा है किस तरीके से मैप पढ़ा जाता है। तो अगर हम बात करें कि यहाँ पे सेंट, जो कि यहाँ पे पहला लड़का कौन है, यहाँ पे किसका नाम दिया गया था, ग्राहम का, जो कि ग्राहम कहाँ पे है, सेंट पीटर्सबर्ग में। तो अगर सेंट पीटर्सबर्ग से उसे आना है तो यहाँ पे ये ध्यान देना है आपको, इस ये जो डॉट है उस पर ध्यान देना है, ठीक है। अब इस डॉट को इस डॉट पे आना है तो कौन सा डायरेक्शन है, ये जो पर्सन है ग्राहम, ये सेंट पीटर्सबर्ग है, सेंट पीटर्सबर्ग कहाँ पे है, ये डॉट जो है वो, तो इसे आना है यहाँ पे, ये रेड डॉट पे, क्योंकि यहाँ पे आगरा है, यहाँ पे ताजमहल है। इसको नहीं ध्यान देना, ये और ये नहीं ध्यान, ये तो पिक्चर बड़ा है इसके लिए आपको इतना दिख रहा है, आपको ये रेड डॉट को कंसिडर करना है, ध्यान देना है उस पर। तो ये रेड डॉट पे अगर आप इस तरीके से मैच करोगे तो आप कहाँ आ रहे हो, ये तो ये पहले तो ये साउथ में आया, ऊपर तो गया नहीं, ठीक है, मतलब नीचे की तरफ आया, साउथ में आया, ठीक है, और कहाँ गया ये, थोड़ा सा घूमा कहाँ पे, ईस्ट में, है ना। इधर देखिए ये हुआ आपका नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। तो ये कहाँ पे जा रहा है, ये मान लीजिए अगर ऐसे आप देखो तो नॉर्थ में आ रहा है और फिर कहाँ पे जा रहा है, ये ईस्ट में जा रहा है। तो अगर आप ऐसे देखोगे तो ये कहाँ पे है इसका प्लेस, साउथ ईस्ट, साउथ की तरफ आ रहा है और फिर ईस्ट की तरफ घूम रहा है। मतलब कि इससे अगर आना है ताजमहल तो इसकी तरफ से ताजमहल कहाँ पे है, इसकी तरफ से है ग्राहम की तरफ, मतलब सेंट पीटर्सबर्ग से अगर हम देखें ताजमहल का लोकेशन कहाँ पे है तो साउथ ईस्ट। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट नाम किसका दिया था, नेक्स्ट नाम दिया गया था यहाँ पे कात्या, कात्या के बाद मिशिको। तो कात्या और मिशिको का हम देखते हैं, ये देखिए कात्या यहाँ पे है किम्बरली में, तो अब देखिए यहाँ पे है ये किम्बरली। अब यहाँ से इसे जाना है इस डॉट पे, अगर हम देखें तो कहाँ जा रहा है ये, हम जा रहे हैं नॉर्थ में, नीचे नहीं आ रहे ना, नीचे नहीं आ रहे, नीचे आएंगे तो साउथ होगा, ऊपर जा रहे हैं मतलब नॉर्थ साइड में जा रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये हो हुआ यहाँ पे, तो कैसे होगा यहाँ पे, ये यहाँ पे नॉर्थ और कहाँ पे आएगा, ईस्ट में, इसका आएगा नॉर्थ ईस्ट में। आप इस तरीके से मैप बना सकते हो ना, यहाँ पे इस तरीके से इस लड़की का इस तरह से मैप बना सकते हो। तो कहाँ पे गई ये, नॉर्थ में गई और ये ईस्ट पार्ट में है, तो नॉर्थ ईस्ट में ये है, ठीक है। मतलब इसकी तरफ से कहाँ पे होगा, नॉर्थ ईस्ट में होगा। ओके, अब हम बात करते हैं ये जो मिशिको है, मिशिको की तरफ से, तो मिशिको की तरफ से कहाँ पे जाएगा ये, तो ये देखिए इस तरीके से अगर जाएगा ये तो कैसे होगा, ये थोड़ा सा ये साउथ में जा रहा है, ठीक है, साउथ में जा रहा है। ऐसा नहीं है कि ये पूरा का पूरा ऐसे सीधे जा रहा है, सीधे तो नहीं जा रहा है एकदम, सीधे जाता तो इसके लिए वेस्ट होता, ठीक है, वेस्ट नहीं है। अगर इसे इस डॉट पे आना है, यहाँ पे आना है, तो अगर आप इस तरीके से यहाँ पे करोगे तो कहाँ पे आ रहा है इसका, ये इसका मिशिको के लिए आएगा साउथ वेस्ट, क्योंकि ये साउथ में नीचे साइड थोड़ा सा जा रहा है और वेस्ट में इस साइड जा रहा है, तो यहाँ पे तो वेस्ट होता है, ईस्ट तो यहाँ पे होता है, तो ये इस, इसके लिए कहाँ पे होगा आगरा, साउथ वेस्ट में। ओके, अब बात करते हैं मीनाक्षी के। मीनाक्षी यहाँ पे है, पोर्ट ब्लेयर, ये देखिए यहाँ पे ये डॉट देखिए, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस डॉट पे जाने के लिए तो कैसे जा रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी आप इस तरीके से बना सकते हो, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो आप देख सकते हो कहाँ पे ये, पहले तो ये नॉर्थ में जाएगी ऊपर थोड़ा, ठीक है, और ना अगर यहाँ पे ये नॉर्थ में जाएगी तो यहाँ पे देखिए एकदम ऐसे नहीं है, मतलब कि ये थोड़ा सा वेस्ट में जा रही है यहाँ पे। अगर नॉर्थ में, अगर सिर्फ नॉर्थ होता तो यहाँ पे होता, अगर ये यहाँ पे होता, ये डॉट, ये वाला आगरा वाला डॉट यहाँ पे होता तो ये पूरा का पूरा सिर्फ नॉर्थ में होता, लेकिन ये कहाँ पे थोड़ा सा वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट में जा रही है, नॉर्थ वेस्ट में जा रही है। आप इस तरह से मैप बना के भी देख सकते हो, नॉर्थ और वेस्ट किस तरफ इसे जाना पड़ेगा। तो ये कहाँ पे है, इसकी तरफ से ताजमहल कहाँ पे है, नॉर्थ वेस्ट में। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Shahid in Agra is specifying the direction in which they the others live, how will he express them. तो यहाँ पे शाहिद जो आगरा में है तो उसके लिए यहाँ पे जो बाकी के सब रह रहे हैं उसके लिए कौन सा डायरेक्शन होगा। अगर हम बात करें कि ये जो शाहिद है, ये शाहिद ना आगरा में ही रहता है, यहीं पे रहता है, तो इसके लिए बाकी सब कहाँ जा, कहाँ पे होंगे। तो इसके लिए अगर हम देखें तो यहाँ से ये जाएगा अगर, तो ये कौन सा डायरेक्शन होगा, मतलब इसके लिए अगर बात करें मीनाक्षी की, तो मीनाक्षी कहाँ पे रहती है, कौन सा डायरेक्शन होगा, तो आप इस तरीके से देख सकते हो, इसी पे इस तरीके से करके देख सकते हो कहाँ पे, तो इसे साउथ में आना पड़ेगा, यहाँ पे आने के लिए इसे साउथ में आना पड़ेगा और वेस्ट में थोड़ा सा इस साइड है, तो ये इसके बीच में आ रहा है ना, ईस्ट और साउथ के बीच में आ रहा है ये डॉट। ओके, अगर आप ये डॉट देखो तो कहाँ पे आ रहा है, ईस्ट और साउथ के बीच में आ रहा है, मतलब क्या है ये साउथ ईस्ट में, ठीक है, इसकी तरफ से होगा। तो इस तरीके से आप सबका निकाल सकते हो। अगर आगरा से अभी बाकी सबका निकालना है, मान लीजिए इसका निकालना है नतालिया का, रोम में जो है, यहाँ पे ये डॉट देखो, ये, जो पिंक कलर में है, तो अगर इसकी तरफ इसे जाना है तो इसे किधर जाना पड़ेगा, तो इसकी तरफ भी देखिए ये थोड़ा सा नॉर्थ में जाएगा और वेस्ट में, इस साइड है, दैट मीन्स वेस्ट में है। तो आप देखो यहाँ पे ये कहाँ पे है, नॉर्थ वेस्ट में आएगा। ये जो रोम है नतालिया की अगर तरफ वो डायरेक्शन देखेगा तो नॉर्थ वेस्ट की तरफ, ठीक है। तो इस तरीके से ही आप बाकी का भी निकाल सकते हो, बाकी के लिए भी आप निकाल सकते हो सबका अलग अलग direction. In what direction will Natalia in Rome and Enrique in Lima say the other child lives, will their answers be the same. अगर हम बात करें कि यहाँ पे जो नतालिया रह रही है रोम में, जो रोम की नतालिया है और जो लीमा का एनरिक है, ठीक है, तो इनके लिए बाकी जो बच्चे हैं उनका सेम प्लेस होगा। इसका कहने का मतलब ये है कि ये देखिए, ये जो लीमा में रह रहा है कौन, एनरिक, और यहाँ पे रोम में रह रही है ये नतालिया, तो इन दोनों के लिए ये बाकी के बच्चे सेम डायरेक्शन में हैं। अगर ये एनरिक जाएगा ग्राहम, अगर यहाँ पे सेंट पीटर्सबर्ग में, यहाँ पे डॉट देखिए यहाँ पे है, तो उसके लिए और यहाँ पे नतालिया के लिए भी, यहाँ पे नतालिया के लिए भी सेम डायरेक्शन होगा। तो अभी हम देख सकते हैं कैसे, देखिए मान लीजिए कि ये यहाँ पे जो ये रह रहा है एनरिक, तो अगर इसकी तरफ से मैं सेंट पीटर्सबर्ग का जो देखूँ, यहाँ पे जो ग्राहम है, तो किस तरीके से जाएगा यहाँ पे, अगर आप ऐसे मैप बनाएंगे तो आप देखोगे ये ईस्ट है, नॉर्थ है, साउथ है, तो कहाँ पे जा रहा है ये, नॉर्थ ईस्ट में हो, होगा ना, नॉर्थ ऊपर जाना पड़ेगा उसे, नॉर्थ में जाना पड़ेगा और घूमना पड़ेगा किधर, ईस्ट की तरफ, नॉर्थ ईस्ट की तरफ। लेकिन अगर बात करें इसकी, तो इसका भी किधर है, इसका भी देखो यहाँ पे ये जो सेंट पीटर्सबर्ग है, तो ये भी किधर जाएगी, ऊपर, यहाँ पे देखिए इस तरीके से आप कर सकते हो। तो ये सेंट पीटर्सबर्ग तो इसका सेम पड़ रहा है, नॉर्थ कहाँ पे, नॉर्थ ईस्ट में ही पड़ रहा है, थोड़ा सा ऊपर जाएगी और इधर ईस्ट में जाएगी इधर, तो इसका भी ये नॉर्थ ईस्ट में ही आएगा। तो ये प्लेस तो सेम है, ये इन दोनों का सेम है, ठीक है। और अगर मान लीजिए किम्बरली का देखते हैं, ये लीमा का, तो ये अगर जाएगा इस साइड, अगर ये इसके लिए किम्बरली का देखें तो किस साइड है, इसके लिए थोड़ा सा इसे साउथ में आना पड़ेगा, इस साइड थोड़ा सा साउथ में आना पड़ रहा है, यहाँ पे साउथ में आना पड़ रहा है, ठीक है, एकदम ईस्ट में नहीं है। और कहाँ पे है ये, ईस्ट साइड में, मतलब साउथ ईस्ट में ये आएगी इसके लिए, इसके लिए साउथ ईस्ट में होगा। लेकिन अगर रोम से देखें तो रोम से अगर देखें तो सेम है क्या, तो सेम यहाँ पे नहीं होगा। रोम मान लीजिए यहाँ पे है, तो यहाँ पे क्या, यहाँ पे भी ये देखिए यहाँ पे आएगी, ऐसे किया हमने तो साउथ यहाँ पे इसकी तरफ से भी यहाँ पे साउथ में देखिए यहाँ पे साउथ ईस्ट, इसके लिए भी साउथ ईस्ट ही होगा ये वाला भी। तो इस तरह से आपको बाकी का भी मैच करना है। देखिए कि इन दोनों की वजह से इन दोनों का तो सेम आया साउथ ईस्ट और इसका नॉर्थ ईस्ट आया, ठीक है। तो बाकी सबका भी आप इस तरह से चेक कर सकते हो, इसका भी देख सकते हो कि सेम आता है कि नहीं आता है। तो इस तरह से आप करके सबका देख सकते हो जैसे मैंने आपको बताया। आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा किस तरह से आप मैपिंग कर सकते हो, लोकेशन चेक कर सकते हो मैप इस तरह से ड्रॉ करके। Okay, Graham, Katya, Mishiko, Natalia, Meenakshi, Shahid and Enric have answered the above question differently using direction and sub direction. तो हमने देखा कि डायरेक्शन एंड सब डायरेक्शन आपको पता है ना, डायरेक्शन का मतलब तो सिर्फ ये चार होते हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। अब सब डायरेक्शन क्या हो गया, ये जो हम बोलते हैं south east, south west, north east, north west, तो ये सब डायरेक्शन हो जाता है। ओके, तो इनके लिए सबके लिए अलग अलग था, ताजमहल जाने के लिए सबके लिए सबका जो लोकेशन है सबका सबका अलग अलग था। The Taj Mahal is located at one and the same place and that is Agra. अब ताजमहल तो एक ही है और जो कि वो आगरा में है। तो अगर आप कोई बोलेगा कि नहीं साउथ ईस्ट में है, कोई बोलेगा नहीं नॉर्थ वेस्ट में है, तो ऐसा चलेगा? ऐसा तो नहीं है। अब ताजमहल एक ही है, एक ही जगह पे स्थित है, तो लोग अलग अलग आंसर देंगे तो वो सही नहीं है ना। तो ये सब करने के लिए कुछ यहाँ पे रूल्स बनाए गए, वो रूल्स क्या है वो देखते हैं। However, when each one of the children told the direction from their respective places, their answer were different. तो यहाँ पे जितने बच्चों ने अपने जहाँ पे वो जिस प्लेस पे रह रहे हैं उस प्लेस से उन्होंने उसका डायरेक्शन बताया तो सबका डिफरेंट आया, ठीक है। This means that the use of direction alone does not help us to accurately describe the location of a place. अब सिर्फ डायरेक्शन बता देना कि मेरे यहाँ से तो इस साउथ में पड़ रहा है, मेरे यहाँ से ये वेस्ट में पड़ रहा है। तो मान लीजिए कोई आपसे अब अब आप रह रहे हैं कि दिल्ली में रह रहे हैं, अब आपने बताया कि मेरी तरफ से कि यहाँ पे पड़ रहा है ताजमहल कहाँ पे पड़ रहा है। कोई पर्सन मुंबई का है तो उसकी तरफ से ताजमहल अलग पड़ेगा। तो कोई बाहर का पर्सन आया, कोई फॉरेनर आया, वो बोलेगा किस लोकेशन में मुझे ताजमहल देखने जाना है, तो कोई ईस्ट बताएगा अपनी तरफ से, कोई वेस्ट, कोई साउथ, तो वो कैसे जा पाएगा, वो किस दिशा में जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक्यूरेट नहीं है, ये सही नहीं है। लोकेशन अपनी अपनी तरफ से बताना किसी जगह का ये सही नहीं है। तो किसी प्लेस को एक फिक्स, एक आ, मतलब कि एक फिक्स, एक सर्टेन उसका लोकेशन होना बहुत ज़रूरी है, ताकि कोई भी समझ जाए कि उसका किस डिग्री पे है, कहाँ पे है, वो सारी चीज़ें वो पता चल जाए। तो इसके लिए क्या हुआ, दैट इज़ वाई, इसलिए it became necessary to find a new system to state precise location of any place on the earth. इसीलिए अर्थ पे कोई भी प्लेस कहाँ पे है, किस लोकेशन में है, तो कोई एक ऐसा सिस्टम निकालो जो सबके लिए वो एक हो। कोई ऐसा सिस्टम निकाला गया कि ताकि अर्थ पे कोई भी अगर प्लेस पे अगर कोई जाना चाहे, किसी भी जगह का, किसी भी देश का इंसान हो, उसके लिए ताजमहल ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि ताजमहल हर व्यक्ति के लिए एक ही लोकेशन बोला गया, मतलब कि एक ही लोकेशन ऐसा बनाओ कि ताकि वो लोकेशन हर किसी के लिए सेम हो, डिफरेंट डिफरेंट ना हो, तो वो फिर तो कंफ्यूज हो जाएगा किस डिफरेंट किस दिशा में वो जाए अपनी तरफ से।
ओके, सो इसके लिए कुछ सिस्टम लाया गया और वो सिस्टम क्या है, let us see what it is. Observe the globe in your school, think about the following question and the discuss them. तो कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं यहाँ पे, आपको डिस्कस करना है अपने बीच में, अपने फ्रेंड्स के बीच में। globe तो आपको सबको पता है, देखा होगा अपने स्कूल में। There are some vertical and horizontal lines on the globe. तो वर्टिकल मतलब कुछ इस तरीके से लाइंस होती हैं, वर्टिकल लाइंस मतलब इस तरीके से खड़ी लाइन, और हॉरिजॉन्टल लाइन मतलब इस तरीके से जो लेटी हुई लाइन होती है, लैटिट्यूड इसको बोलते हैं ना। तो ये लेटी हुई लाइन, लैटिट्यूड मीन्स लेटी। अब लैटिट्यूड की स्पेलिंग क्या होती है, L A T I T U D E, तो यही ले, ले, लेटी का इतना याद कर लो। तो मतलब हॉरिजॉन्टल का मतलब ये जो लेटी हुई लाइन होती है ऐसे, वर्टिकल का मतलब ये जो खड़ी लाइन होती है ऐसे, ये लाइन होती है। तो इन ये कितने, ये जो लाइन है वो कितना है, कितने मतलब इनके नंबर्स कितने हैं, दस हैं, बीस हैं, तीस है, चालीस है, कितना है वो काउंट करो। What labels do these lines have, तो ये जो लाइंस है तो मतलब उन पे क्या लेबल की गई है, क्या लिखा गया है, क्या सारी चीज़ें हैं। What similarities and differences do you see in the labels, labels जो हैं उसमें क्या डिफरेंसेस देख रहे हो। Will it be possible to actually draw such lines on the earth, तो जैसे कि globe पे इस तरीके से अर्थ बनाया गया है, मतलब अर्थ की तरह बनाया गया है उसे, कहीं पे यहाँ पे भारत का दिया हुआ है, यहाँ पे आ, मतलब अलग अलग जो अलग अलग कॉन्टिनेंट्स हैं दिए गए हैं। तो ऐसा जो लाइन बनाई गई है कि ऐसा लाइन अर्थ पे बना बना सकते हैं क्या हम, तो हम नहीं बना सकते हैं। क्यों नहीं बना सकते वो देखते हैं। Figure one point shows the length of the east west and north south diameter of the earth. यहाँ पे देखिए जो अर्थ का डायमीटर है, मतलब कितनी उसकी लंबाई है, चौड़ाई है, इसका मतलब कि यहाँ पे अगर देखिए ईस्ट टू वेस्ट, मतलब यहाँ पे वेस्ट टू ईस्ट देखें तो इसकी जो डायमीटर है वो यहाँ पे कितना है, यहाँ पे आप देख सकते हो 12,756 किलोमीटर। और इसका अगर आ, हम देखें नॉर्थ एंड साउथ से लेके इसका कितना है तो twelve thousand seven hundred forty, twelve thousand seven hundred fourteen kilometres हैं, ठीक है। तो इसकी ये इतना मतलब कि ऐसा माना गया कि ये अर्थ जो है इसकी ये लंबाई इतना होगा, क्योंकि हमें पता है हमारे जो अर्थ है वो स्फीयर है, तो इस तरीके से उसका माप लिया गया है कि इतना है earth. This will give you some idea about the size of the earth. तो इससे आपको थोड़ा आइडिया पता चला होगा कि कितना किलोमीटर हमारी अर्थ है। Oceanic waters, uneven nature of the land, forest, innumerable island of different size and buildings make it impossible to actually draw such lines on the earth. अब वहाँ पे हमने, मैंने आपको बताया कि इस तरीके से जो globe होता है उसमें लाइन होती है। ये जो globe है हम इसको क्या कंसिडर करते हैं, अर्थ की तरह। हमें कुछ प्लेस अगर सर्च करना होता है तो हम globe पे देखते हैं, तो उसे हम क्या एक आ, मतलब कि रेप्लिका है कि हम इसे देखते हैं कि छोटी अर्थ है, मतलब इसी से हम कंसिडर करते हैं सारे प्लेसेस को globe के ही थ्रू।
लेकिन globe पे तो हमने लाइन बना ली, उसको हमने अपने अकॉर्डिंग बना लिया, लेकिन अर्थ पे क्या है, पूरा समुंदर है, आपने देखा है, ठीक है। कितना, कितना परसेंटेज ऑफ वाटर है अर्थ पे आपको पता है। Uneven nature of the land, land कैसा है, कहीं पे ऊंची है, कहीं पे नीची है, कहीं खाड़ी है, कहीं गड्ढा है, कौन जाएगा लाइन खींचने। हम्म? फॉरेस्ट है, जंगल है, बहुत डेंस जंगल है, बड़े बड़े, तो उस जंगल में कौन जाएगा लाइन खींचने। इनन्यूमरेबल आइलैंड है, मतलब अनकाउंटेबल, अनगिनत आइलैंड है, अलग अलग साइज में, कोई छोटी कोई बड़ी, इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, तो ये इम्पॉसिबल हो जाता है, असंभव है कि लाइन ड्रॉ करना अर्थ पे, तो ये लाइन ड्रॉ हम कभी नहीं कर सकते। मतलब ये जो हमने globe पे बनाया है ना, वो इमेजिनरी लाइन है, इमेजिन किया हुआ है कि ऐसे ऐसे लाइन, ताकि हमारे लिए सुविधा हो सके कि हम लोकेशन जब बना रहे हैं तो। In order to overcome this difficulties, geographers developed a miniature, sorry, miniature model of the earth in the form of a globe. तो इतनी सारी डिफ़िकल्टीज हैं कि हम अर्थ पे तो लाइन नहीं खींच सकते, लेकिन अर्थ के जैसा ही एक छोटा सा कुछ हम बनाते हैं, रेप्लिका एक ऐसा बनाते हैं डुप्लीकेट अर्थ, और उस पर हम लाइन खींचते हैं। लाइन क्यों खींचते हैं वो आपको आगे पता चलेगा। This can be use to determine location on the earth. और इसी से, इसी से हम क्या डिटरमाइन करते हैं, लोकेशन, कि ये किस दिशा में है अर्थ के, इस लाइन के, इस लाइन के इस डिग्री पे इतना, ये इस साइड में ये प्लेस है, वेस्ट साइड में ये प्लेस है, नॉर्थ साइड में ये प्लेस है। तो ऐसे हमने लाइन खींची अपने सुविधा के लिए। One can actually draw horizontal and vertical lines on a globe through not on the earth. तो हम ईजिली globe पे हम ईजिली लाइन इस तरीके से वर्टिकल लाइन हो, इस तरीके से चाहे हॉरिजॉन्टल लाइन हो, हम ईजिली globe पे खींच सकते हैं, बट अर्थ पे नहीं। Thus they are imaginary lines on the earth. और ये क्या है, हम इसे इमेजिनरी लाइन देखते हैं। globe पे हमने लाइन बना दिया ना, उसी को हम समझते हैं कि ये इमेजिनरी लाइन है। अर्थ को भी हम इसी की तरह से, इसी तरीके से हम कंसिडर करते हैं। जो लाइन हमने यहाँ पे दिया ना अर्थ को, मान लीजिए कि ये भारत है, भारत की तरफ से जो लाइन गई, इसी को हम मानते हैं कि अर्थ पे भी यही लाइन गई है, इतना ही डिग्री का भारत से भी लाइन गई है। ठीक है, आगे आगे आपको समझ में आएगा, बस ध्यान से समझते रहिए कि कुछ लाइंस खींची गई हैं जो कि लोकेशन वगैरह जानने के लिए, जो कि अर्थ पे हम वही कंसिडर करते हैं, वही लाइन जो कि globe पे है। Angular Distance क्या है वो देखते हैं। मान लीजिए कि ये हमारी अर्थ है, ठीक है, अर्थ है, गोल है अर्थ, आपको पता है, सिक्स स्टैंडर्ड में, फिफ्थ स्टैंडर्ड में भी आपने पढ़ा है। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, सेंटर है अर्थ का, सेंटर दिख रहा है ना आपको, सेंटर किसी भी सर्कल का सेंटर यही होगा ना। अब यहाँ तो यहाँ या यहाँ तो सर, सेंटर, सर्कल का सेंटर होगा नहीं, बीच में एकदम सेंटर होगा। ओके, तो यहाँ पे ये Angular Distance कैसे है, Angular Distance का मतलब कितना एंगल बना रहा है, थर्टी डिग्री का या ट्वेंटी डिग्री का या सिक्सटी डिग्री का। तो ये कुछ डिग्री बनाई गई, देख लेते हैं।
The location of any place on the earth is determined with the reference to the centre of the earth. अगर किसी भी प्लेस का लोकेशन जानना है तो हम कहाँ से जानेंगे, कैसे जानेंगे? तो अर्थ के सेंटर से हम उसे मेजर करते हैं, ठीक है। मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे आपका आ, ये सेंटर है, ठीक है, सेंटर से यहाँ का एरिया कितना है, हम यहीं से ड्रॉ करेंगे ना, यही मेन है, यहीं से हम क्या करते हैं, हर जगह का एंगल डिसाइड करते हैं कि ये कितने डिग्री पे है, ये नीचे वाला जो पार्ट है वो कितनी डिग्री पे है, ये वाला पार्ट कितने डिग्री पे है, ऐसे। तो सेंटर से ही हम कंसिडर करते हैं। In order to do it we consider straight line joining the point on the surface and the centre of the earth. At the centre it makes an angle with the plane on the equator. अब एक बात ध्यान रखिए कि अर्थ पे जो globe होता है, अर्थ पे तो हम लाइन खींचने नहीं जाते, पर ये समझिए कि हम globe पे जो लाइन हमने बनाई है ना, वही लाइन हम कंसिडर करते हैं अर्थ पे। तो ये समझिए कि अर्थ पे जो ये बीच वाली लाइन है ना, इसको बोलते हैं इक्वेटर। ये ज़ीरो डिग्री की होती है, ज़ीरो डिग्री की लाइन होती है, और इसको क्या बोलते हैं, इक्वेटर। और ये जो इक्वेटर की लाइन है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो रीजन है, ये जो प्लेस है, इसको क्या बोला गया है, Equatorial Plane. क्या बोला गया है, यहाँ पे लिखा गया है Equatorial Plane, ठीक है। तो सेंटर से ही जाता है। अब यहाँ से लाइन क्यों खींचा हमने इसको, यहाँ पे सेंटर से, सेंटर से इधर की भी लाइन खींची, इधर की भी खींची, और इसी को बोल दिया इक्वेटर, और ज़ीरो डिग्री इसी को दिया, फिर यहाँ से काउंट किए और डिग्री सेम, ठीक है। आगे आगे आपको समझ में आएगा, बस ध्यान से समझते रहिए, थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा बस, लेकिन आप एक दो बार देखोगे तो आपको समझ में आएगा और धीरे धीरे आपको सब समझ में आएगा। At the centre it makes an angle with the plane of the equator. The measure of this angle is used in determining the location. For example, in figure 1.3, the measure of angle XMV is 30 degree. That is, its angular distance from the equator is 30 degree. Look at the figure and tell the angular distance of Y from the equator. देखिए, अब आपने फिफ्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा, ये फोर्थ स्टैंडर्ड में भी आपने पढ़ा कि आपको प्रोटेक्टर का यूज़ कैसे करना है। तो मान लीजिए कि आप यहाँ पे रखोगे सेंटर में, और यहाँ पे जब आप रखोगे तो जब आप आपको अगर टेन डिग्री रखना है, ट्वेंटी डिग्री रखना है, थर्टी डिग्री रखना है, तो आप इस तरीके से माप करोगे। यहाँ पे आपने प्रोटेक्टर रखा है इस तरीके से, तो आप इस पे देखोगे कि यहाँ पे टेन डिग्री है, यहाँ पे ट्वेंटी डिग्री है और यहाँ पे थर्टी डिग्री है। तो आपने देखा कि यहाँ से हम यूज़ करेंगे सेंटर से, सेंटर से, और ये इक्वेटर लाइन पे रख के इस तरीके से हम रखेंगे। और यहाँ पे ये देखिए थर्टी डिग्री का यहाँ पे बना, थर्टी डिग्री। यहाँ पे देखिए ये जो इक्वेटर है उसे यहाँ पे एम पॉइंट दिया गया है।
और ये इक्वेटर लाइन को यहाँ पे वी दिया गया है, नाम दिया गया है ना, और यहाँ पे दिया गया है इसे एक्स। मतलब अगर आप प्रोटेक्टर रख के आप 30 डिग्री का यहाँ पे एंगल बनाओगे तो कुछ इस तरीके से एंगल बनेगा। यही क्या है, Angular Distance है। तो Angular Distance मापने के लिए हमें कहाँ से मापना होता है, तो सेंटर से। सेंटर पे प्रोटेक्टर रख के आपको 30 डिग्री रखना है तो यहाँ पे रखिए, और 40 रखना है तो यहाँ पे, 50 रखना है तो यहाँ पे, मतलब यहाँ पे आते आते 90 डिग्री हो जाएगा, और यहाँ पे भी 90 डिग्री होता है। अब यहाँ पे देखिए 60 डिग्री है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको वो चीज़ें धीरे धीरे आगे पता चलेंगी, लेकिन ये क्या है, यही होता है Angular Distance. और Angular Distance कहाँ से मापा जाता है, सेंटर से। हमेशा आपको कोई भी डिग्री अगर मापना है अर्थ से तो आप सेंटर से मापोगे ना, यहाँ से, क्योंकि यही सेंटर है तो यहीं से आपको प्रोटेक्टर रख के यहीं से आपको इस तरह से मापना है। तो यहाँ पे हमने देखा M Y X, M V X जो यहाँ पे एंगुलर बना यहाँ पे, तो अभी आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। So that is its angular distance from the equator is 30 degree. Look at the figure and tell the angular distance of Y from the equator. तो Y के लिए भी यहाँ पे क्या किया है, एक यहाँ पे देखो Y के लिए भी यहाँ पे 60 डिग्री का बनाया है। अगर मान लीजिए 30 डिग्री का आपका यहाँ पे आया, तो 30 डिग्री का यहाँ पे आया तो 30 डिग्री का आपका यहाँ पे भी आएगा 30 डिग्री, क्योंकि जैसे जैसे ऊपर गया है ना डिग्री वैसे ही वैसे ही नीचे गया है। यहाँ पे 0 डिग्री है और यहाँ पे 10 डिग्री 20 डिग्री ऐसे स्टार्ट हुआ है, तो यहाँ पे भी नीचे भी 10 डिग्री 20 डिग्री 30 डिग्री 40 50 60 यहाँ पे आया। ऊपर में भी यहाँ इस लाइन पे अगर जाएंगे तो यहाँ पे 60 डिग्री है, ठीक है, मतलब सेम डिग्री है। ऊपर जैसे है 0 डिग्री से ऊपर जैसे जैसे डिग्री चालू होती है वैसे ही नीचे नीचे भी वही डिग्री चालू होती है। ओके, तो यहाँ पे अगर 60 डिग्री के लिए आपको रखना है तब भी आप कैसे करोगे, यहाँ पे आपको रखना है अर्थ के सेंटर में आपको रखना है प्रोटेक्टर, और आपको 60 डिग्री अगर नीचे के साइड आपको बनाना है साउथ साइड में, सदर्न साइड में, तो इस सदर्न का पार्ट है ना, ऊपर नॉर्थ का पार्ट है, northern hemisphere है। तो देखिए क्या करना है आपको, इस तरीके से वाई का भी आपको यहाँ पे डिस्टेंस बनाना है, यहाँ पे बनाया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आएगा 60 का, और यहाँ पे आएगा 30 का, जैसे कि यहाँ पे आया 30 का, ठीक है। और हमारी जो अर्थ है वो गोल है, तो आगे की तरफ अगर लाइन बनाओगे आप तो पीछे की तरफ भी लाइन बनेगा। तो इसके लिए यहाँ पे देखो ये पीछे वाला भी लाइन दिया गया है आपको, क्यों ये पीछे का है, बॉल है, समझ लीजिए कि ये बॉल है, तो बॉल के ऊपर एक अगर इस साइड लाइन बनाओगे तो पीछे की साइड भी वही लाइन घूम के जाएगा। और यहाँ पे जब आपने बनाया यहाँ पे figure 1.3 shows another plane, figure 1.3 shows another plane, it passes through X, it is parallel to other, uh, to the plane of the equator. Observe 1.3 and see how it meets the surface of the earth. Note that it forms a circle on the surface and any point on the on the circle and the equi-, equatorial plane from an angular angle of 30 degree at the center of the earth. अब ध्यान से देखिए, मैं समझाती हूँ आपको।
यहाँ पे यही बोला गया है कि मान लीजिए कि अब आपने यहाँ पे थर्टी डिग्री किया, यहाँ पे थर्टी डिग्री आपने लिया, एम एक्स एंड we का जब आपने यहाँ पे थर्टी डिग्री लिया, थर्टी डिग्री नॉर्थ, यहाँ पे नॉर्थ, नॉर्थ की तरफ हम जा रहे हैं, इसके उस टाई, उस साइड क्या होता है, नॉर्थ होता है, और इक्वेटर के इस साइड साउथ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जब थर्टी डिग्री लिया तो इस साइड भी थर्टी डिग्री ही आएगा, आप देखोगे अगर तो यहाँ पे थर्टी डिग्री ही आएगा। तब इन थर्टी डिग्री, इधर थर्टी डिग्री नॉर्थ, इधर थर्टी डिग्री नॉर्थ, इन दोनों को यहाँ पे एन पॉइंट दे दिया, यहाँ पे एक्स पॉइंट दे दिया। अब इन दोनों को हम मैच करेंगे तो ये क्या पैरेलल हुई, पैरेलल हुई मतलब कि इस तरीके से अगर आप ऊपर की साइड जाओगे तो पैरेलल हुई, और यहाँ पे अगर आपने दिया, यहाँ पे भी सिक्सटी डिग्री साउथ दिया, यहाँ पे वाई यहाँ पे दिया और यहाँ पे भी वाई दिया, आ, मतलब कि उसका यहाँ पे, तो ये क्या हो रहा है, यहाँ पे भी क्या बन रहा है, पैरेलल बन रहा है, लाइन पैरेलल बन रहा है इन दोनों को लेके। यहाँ पे भी देखो पैरेलल, यहाँ पे भी इस तरीके से आपको करना है। तो इन दोनों कैसे बने, इस तरीके से एक पैरेलल लाइन बना रही हैं। पैरेलल लाइन का मतलब कि किसी इस तरीके से बन रही हॉरिजॉन्टल लाइन बन रही है इन दोनों को मिला के, मतलब कि यहाँ से भी थर्टी डिग्री, यहाँ से भी थर्टी डिग्री। अगर यहाँ ट्वेंटी डिग्री है तो यहाँ भी ट्वेंटी डिग्री होगा, अगर यहाँ टेन डिग्री है तो यहाँ भी टेन डिग्री होगा। सेम वैसे ही यहाँ पे भी, यहाँ पे अगर इक्वेटर की लाइन है, यहाँ पे इक्वेटर की लाइन यहाँ तक है, ठीक है, तो यहाँ पे भी टेन डिग्री, यहाँ पे भी ट्वेंटी डिग्री, सेम वैसे ही यहाँ पे भी जाएगा और आते आते यहाँ पे कितना हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री यहाँ पे भी, और ऊपर में भी क्या हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री ऊपर में भी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने globe पे लाइंस बनाए और ये आगे चल के हमारे लिए किस तरीके से यूज़फुल होंगे, आपको जब आगे आगे पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे हम और डिटेल में पढ़ेंगे तो समझ में आएगा आपको। बस इतना याद रखिए कि जब इस तरीके से क्या होता है, यहाँ पे ज़ीरो डिग्री होता है और ये इक्वेटर लाइन होती है, यहाँ पे इक्वेटर लाइन याद रखनी है आपको, इक्वेटर लाइन होती है। इक्वेटर लाइन के इस तरीके से ज़ीरो डिग्री से ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventeen, eighteen, ninety degree तक हो जाता है, नाइनटीन डिग्री नॉर्थ तक। और सेम वैसे ही सेम वैसे ही साउथ में भी जाता है, यहीं से ज़ीरो डिग्री से ही, यहीं ज़ीरो डिग्री लाइन इक्वेटर से ही यहाँ पे भी आते आते ये पूरा नाइन्टी डिग्री तक आता है। वो हम देखेंगे आगे ये सारी चीज़ें। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछे। यहाँ तक हम रहने देते हैं, फिर यहाँ से हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। इतना आप रिवीजन कीजिए, आपको कोई भी डाउट हो तो जरूर पूछिए। चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर कीजिए। यहाँ से हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ओके।